हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर। यहाँ राधा और श्याम सो रहे हैं और यहाँ पर सिया जागी हुई है। चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है। अरे देखो तो राम तो अभी तक सो रहा है, कितना बड़ा आलसी है। और मुझे देखो, मैं तो इतनी जल्दी उठ गई। चलो अच्छा है कि मैं यहाँ पर जल्दी उठ गई, वरना दीदी के यहाँ तो मैं कम से कम नौ बजे उठा करती थी। हम्म चलो वैसे भी आज मेरा पहला दिन है अपने ससुराल में, जल्दी उठ तो गई हूँ, अब जाकर कुछ बना भी लेती हूँ। वो क्या कहते हैं, हाँ पहली रसोई मेरी आज पहली रसोई है, चलो जाकर कुछ बना लेती हूँ। राधा दीदी तो खुशी हो जाएंगी। <laughs> चलो पहले इस राम के बच्चे को जगाती हूँ। राम राम उठ जाओ जल्दी से, मुझे तुमसे कुछ काम है। अरे ये क्या, ये तो उठने का नाम ही नहीं ले रहा है। अरे लेकिन मुझे तो पता ही नहीं है कि आखिर सुबह सुबह खाते क्या हैं। अरे कहीं मैं इन सबको नाराज़ ना कर दूँ कुछ बुद्धू वाली हरकत करके। नहीं नहीं, मैं राम को जगा कर पूछ लेती हूँ, मुझे अच्छे से सब समझा देगा। वैसे मुझे राम का तो पता है कि उसे नाश्ते में उपमा पसंद है, हाँ लेकिन फिर भी एक बार पूछ लेती हूँ। अरे राम उठ जाओ, मैं तुम्हें कब से जगा रही हूँ, उठ जाओ ना, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। राम उठो ना जल्दी। अरे देखो तो कैसे घोड़े बेचकर सो रहा है खराटे मारकर। उठो राम उठ जाओ। अरे अरे सिया क्या फता, ये क्यों जगा रही हो भाई, और इतने जल्दी क्यों उठ गई, चलो सो जाओ। क्या मतलब सो जाओ, मेरी आज पहली रसोई है, मुझे थोड़ा बहुत काम करना है ताकि दीदी मुझसे खुश हो जाएं। हैं, देखो तो तुम्हें नहीं जागना तो मत जागो, मैं तो जा रही हूँ। चलो जाकर देखती हूँ रसोई में क्या क्या रखा है। हाँ वैसे मैंने सीरियल में देखा है सब लोग अपनी पहली रसोई में खीर बनाते हैं। अरे हाँ, और खीर की रेसिपी तो मुझे पता भी है। चलो जाकर देखती हूँ खीर का सामान है कि नहीं। वैसे दीदी, अरे दीदी तो अभी सो रही हैं, चलो अच्छा है उन्हें सोने देती हूँ, सारा काम कर दूंगी फिर दीदी तो खुश हो जाएंगी। <laughs> अरे हाँ यहाँ पर तो सारा सामान दिख रहा है मुझे रसोई का। चलो एक काम करती हूँ, पहले झाड़ू मारकर पूरा फ्रेश कर देती हूँ रसोई को, और फिर यहाँ पर सिया झाड़ू मारने लगती है। अरे वाह, मैंने तो पूरे घर को चमका दिया। <laughs> कितना अच्छा दिख रहा है। और हाँ चलो एक काम करती हूँ, लकड़ियाँ भी ले आती हूँ। चूल्हे पर ही खाना बनाना पड़ेगा, लेकिन मुझे चूल्हा जलाना तो आता ही नहीं है। चलो कोई बात नहीं, कोशिश करती हूँ, झाड़ू यहीं पर रख देती हूँ। और यहाँ पर सिया लकड़ियाँ लाने के लिए जाने लगती है। वैसे हाँ दीदी कल लकड़ियाँ लेकर आई तो थी, लेकिन उन्होंने कहाँ पर रख दिया है? अरे हाँ वहाँ पर रखा था गैया के पास, चलो जाकर देखती हूँ जल्दी से। हम्म, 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 ला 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 ला। हाँ वो रही लकड़ियाँ। <laughs> देखा मुझे मिल गया। अरे अरे ये क्या, गैया को तो चारा ही नहीं दिया है, बेचारी भूखी होगी। चलो मैं जाती हूँ खेत में से चारा ले आती हूँ गैया के लिए। और यहाँ सिया खेत में जाने लगती है।
अरे वाह, देखो तो दीदी का खेत कितना हरा भरा, कितना अच्छा है, कितने अच्छे से रखा है दीदी ने अपने खेत को। फसल तो पूरा हरा भरा हो रखा है। चलो चलो, अरे ये क्या, ये तो लगता है सोनम का जूता है। यहाँ पर खेलने आई होगी और भूल गई होगी। चलो कोई बात नहीं, जब घर पे आएगी तो मैं उसे दे दूंगी। चलो थोड़ा सा यहीं से काट कर लेकर जाती हूँ, बेचारी गैया भूखी होगी। और यहाँ पर सिया गैया के लिए चारा काट लेती है। चलो इतना तो काफी होगा, जाकर दे देती हूँ अपनी प्यारी गैया को। ये लो प्यारी माधुरी, अच्छे से खाओ, ठीक है ना। <laughs> चलो अच्छा है, अभी तो इतने ही लाई हूँ, मैं काम करने जा रही हूँ, अगर चाहिए होगा तो मुझे आवाज़ दे देना। चलो जाती हूँ लेकर लकड़ियाँ। और यहाँ पर सिया लकड़ियाँ लेकर जाने लगती है। वैसे सोनम होती यहाँ पर तो मुझे बहुत ही चिढ़ाती, कहती घर पर तो कोई काम नहीं करती और अपने ससुराल में तो देखो। <laughs> चलो जाती हूँ। और फिर यहाँ पर राधा भी जाग जाती है और यहाँ पर राम भी जाग जाता है।
हाँ, अरे सुबह हो गई क्या, चलो उठता हूँ। अरे लेकिन ये सिया कहाँ पर गई, कहाँ पर है सिया? अरे ये लड़की भी ना क्या करती रहती है, कहाँ पर है? अरे अरे ये क्या, ये क्या कर रही है सिया, ये काम क्यों कर रही है आज इतना? अरे सिया तुम काम किस लिए कर रही हो, चलो यहाँ पर आकर बैठ जाओ, वरना दीदी देखेंगी तो मुझे बहुत ही डांटेंगी, कहेंगे मैंने ही तुम्हें काम करने के लिए कहा था, वो बहुत ही गुस्सा हो जाएंगी। सिया वापस आओ यहाँ पर, कोई जरूरत नहीं है काम करने के लिए, चलो आ जाओ सिया यहाँ पर बैठो।
अरे नहीं राम, तुम एक काम करो, जल्दी से हाथ मुंह धो लो, मैं जा रही हूँ खीर बनाने के लिए। हाँ ये सिया और राम क्या बातें कर रहे हैं चिल्ला चिल्ला के, चलो उठकर देखती हूँ कहीं लड़ झगड़ तो नहीं रहे हैं। अरे राम क्या हो गया, क्या हो गया सिया, मैं आ रही हूँ। अरे सिया तुम यहाँ क्या कर रही हो? अरे दीदी मैं खीर बनाने के लिए जा रही थी।
क्या तुम्हें क्या जरूरत है सिया? राम यहाँ पर आओ, तुमने क्यों बोला सिया को ये सब करने के लिए? अरे नहीं, अरे दीदी सिया झूठ बोल रही है, मैंने कुछ भी नहीं बोला उसे करने के लिए, वो खुद कर रही है। सिया तुम बताओ ही नहीं कि मैंने तुम्हें कुछ भी नहीं बोला है। सिया ने जानबूझ के किया है ताकि दीदी मुझे डांटे। ये सिया भी ना, मैंने कुछ नहीं किया।
अरे नहीं दीदी, राम ने कुछ भी नहीं किया है, वो तो मैं खुद आई हूँ खीर बनाने के लिए आप सबके लिए। अरे क्या सिया, ये काम धाम छोड़ो, ये सब मैं कर लूंगी, ठीक है ना। तुम बस अपने हनीमून की तैयारी करो, आज तुम्हारी टिकट है शिमला जाने के लिए, तुम और राम वहाँ पर जाकर ढेर सारे मजे करना। हमने कब का ही शिमला का टिकट बुक कर दिया था तुम्हारे और राम के लिए, जाना और ढेर सारा मजा करना। अरे ये बातें बातें छोड़ो और जाओ जल्दी से तैयार हो जाओ सिया, तुम दोनों को अभी निकलना है। क्या दीदी शिमला और हनीमून, ये तो मुझे राम ने बताया ही नहीं। अरे राम तुम्हें सरप्राइज देना चाहता था और क्या।
अरे लेकिन ये सब तो दीदी ने ही बता दिया, मैं सिया को बताकर सरप्राइज करने वाला था, दीदी भी ना।
अरे क्या शिमला, वहाँ तो ढेर सारी बर्फ होती है। हाँ सिया चलो जाओ, जल्दी से तैयार हो जाओ। ठीक है दीदी मैं जाती हूँ, और राम तुम भी तैयार हो जाओ। और यहाँ पर सिया तैयार हो जाती है। चलो मैं तो एकदम तैयार हूँ, लेकिन मेरा पर्स कहाँ पर गया? मैंने यहीं कहीं पर तो रखा था।
अरे राम तुम तैयार हो गए क्या? तुमने मेरा पर्स देखा क्या कहीं पे? घूमने जाना है मामी, घूमने घूमने। अरे क्या श्याम तुम्हें भी चलना है घूमने जाने के लिए? ठीक है रुको मैं अभी राधा दीदी से पूछती हूँ। अरे दीदी सुनिए ना, श्याम को भी जाना है हमारे साथ, क्या उसे भी लेकर जाऊँ? क्या श्याम को? नहीं नहीं सिया, इसकी कोई जरूरत नहीं है, तुम और राम जाओ, श्याम नहीं जाएगा, वो मेरे पास रहेगा। ये लड़का भी ना बहुत ही परेशान करेगा तुम दोनों को, तुम दोनों जाओ अच्छे से घूम कर आ जाओ। अरे श्याम मुझे माफ कर दो, दीदी ने तो मना कर दिया, तुम नहीं जा सकते। अरे राम तुम तैयार हुए कि नहीं? तुम तो मुझसे भी ज्यादा टाइम लगाते हो।
अरे हाँ हाँ भाई तैयार हो रहा हूँ, क्या मेरा दिमाग खा रही हो?
अरे देखो तो कैसे बात कर रहा है। चलो मैं जाती हूँ जल्दी से। ये रहा मेरा पर्स, कब से ढूंढ रही थी। ये तो सच में लड़कियों से भी ज्यादा टाइम लगाता है। और यहाँ पर राम भी आ जाता है तैयार होकर।
अरे ये सिया भी ना, चलो चलो मैं जाता हूँ, सच में बहुत ही गुस्सा करती है।
अरे सिया देखो मैं आ गया।
अरे वाह सिया, तुम तो सच में बहुत ही अच्छी दिख रही हो।
अरे शुक्रिया राम, मैं तो हमेशा अच्छी दिखती हूँ। <laughs> वैसे हाँ तुम भी बहुत ही अच्छे दिख रहे हो। अच्छा चलो अब चलना चाहिए।
अरे हाँ सिया तुम सही कह रही हो। दीदी दीदी कहाँ पर हो? देखो हम आ गए तैयार होकर।
हाँ दीदी देखिए हम तैयार हो गए हैं। अरे वाह सिया बहुत ही प्यारी दिख रही हो। अरे लेकिन क्या दीदी, लेकिन क्या बताइए ना, बताइए ना क्या कमी है? अरे हाँ सिया कुछ तो कमी है। अरे हाँ देखो तो तुमने अपने मांग में सिंदूर ही नहीं भरा, ये क्या बात हुई? लगता है तुम भूल गई। अच्छा कोई बात नहीं। अरे राम तुम ही भर दो सिया के मांग में सिंदूर, ठीक है ना? चलो चलो जल्दी करो। वैसे भी शादी के पहले दिन तो पति ही मांग में सिंदूर भरता है।
अरे हाँ दीदी जैसा आप कहे मैं अभी सिंदूर भर देता हूँ सिया के मांग में।
और यहाँ राम सिया के मांग में सिंदूर भरने लगता है। ये लो राम लगा दो।
अरे हाँ हाँ सिया। अच्छा ठीक है दीदी, देखिए मैंने लगा दिया सिंदूर। वैसे दीदी कहीं लेट ना हो जाए, टाइम तो हो गया है, हमें जाना चाहिए। बाय बाय दीदी, अपना ख्याल रखिएगा, ठीक है ना, हम जल्दी आ जाएंगे।
हाँ दीदी हम जल्दी आ जाएंगे और श्याम की तो बड़ी याद आएगी।
अच्छा दीदी आप श्याम का, जीजू का, सबका ख्याल रखिएगा। और हाँ कुछ चाहिए होगा तो बता दीजिए, मैं वहाँ से लेकर आ जाऊंगा। और श्याम तुम भी बता दो।
हाँ ठीक है राम, अब जाओ बेटा। और फिर यहाँ पर श्याम भी जिद करने लगता है, जल्दी जाओ जल्दी जाओ दोनों जाओ, मैंने इसे पकड़ के रखा है, जल्दी करो सिया और राम जल्दी जाओ। ए, जाना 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 घूमने, जल्दी जाओ तुम दोनों। अरे राम जल्दी करो जल्दी करो, श्याम को पकड़ा हुआ है दीदी ने।
अरे हाँ हाँ सिया चलो जल्दी से चालू करता हूँ इंजन।
और यहाँ सिया और राम दोनों जाने लगते हैं। बाय बाय दीदी, हम जल्दी आएंगे, बाय श्याम। <laughs> अरे श्याम मुझे माफ कर दो, तुम्हें जाने की जरूरत नहीं है बेटा। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you for watching.